कुमार के साथ जुड़ चुके हैं आप। कक्षा 11 की हिंदी के जितने भी विद्यार्थी हैं एक बार जुड़ जाएं, लाइव क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आचार्य केशव क्या, आचार्य केशवदास का हम पढ़ेंगे साहित्यिक परिचय। क्योंकि कक्षा 11 और 12 में जीवन परिचय नहीं आता है, साहित्यिक परिचय और कृतियां आती हैं, तो 80 शब्दों में आती हैं, तो ये 80 शब्दों में नपे तुले शब्दों में हम आपको पूरा जीवन परिचय लेकर के आए हैं। बिल्कुल इतना ही लिखना जितना हम आपको बता रहे हैं, आपके सामने दे रहे हैं। ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन की फर्स्ट लिंक से आप डाउनलोड कर पाएंगे और पुराने पीडीएफ भी डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। ढंग से समझिएगा, थोड़ा सा ढंग से समझेंगे आप तो लगेगा बिल्कुल सरल है, क्योंकि बहुत कम शब्दों में बहुत शॉर्ट कट में हम लेकर के आए और इतना ही आपको एग्जाम में लिखना है। चलिए तो सबसे पहले आप डाल देंगे, पहले जब एग्जाम में जाएंगे लिखने तो पहले डालेंगे साहित्योत्तर संख्या, साहित्यिक परिचय, आचार्य केशवदास। फिर यहां पर भी आप चाहें तो साहित्यिक परिचय हेडिंग डाल सकते हैं, वरना ऐसे भी काम चल सकता है। लिखना स्टार्ट करेंगे कि कठिन काव्य के प्रेत, वाह बहुत अच्छी उपाधि। कठिन काव्य के प्रेत किसे कहा जाता है? आचार्य केशवदास को कहा जाता है। तो कठिन काव्य के प्रेत केशवदास जी का जन्म सन 1555 ईस्वी में ओरछा के प्रसिद्ध पंडित काशीनाथ के घर में हुआ था। यानी सीधी सी बात है, एक दो लाइनों में हमने इनका जीवन परिचय दे दिया। अब क्या करेंगे, अब हम सीधा सीधा साहित्यिक परिचय देंगे, क्योंकि ऊपर की दो लाइनों में यह परिचय देना बहुत अनिवार्य हो जाता है। तो कठिन काव्य के प्रेत केशवदास जी का जन्म सन 1555, वन ट्रिपल फाइव, पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में ओरछा में हुआ था। कहाँ हुआ था? ओरछा में हुआ था। यह बात क्लियर, ओरछा में हुआ था। ओरछा में किसके घर में हुआ था? पंडित केशव काशीनाथ के घर में। काशीनाथ कौन थे? पिता थे इनके। ठीक है, समझ गए। महाकवि केशव जो हैं, कुछ कवि, कुछ साहित्यकार, कुछ आलोचक, कुछ इतिहासकार ये मानते हैं कि केशवदास से ही रीतिकाल की परंपरा चली थी। प्रथम कवि रीतिकाल के केशव थे, केशव की रचनाओं से ही रीतिकाल प्रारंभ हुआ था, लेकिन ऐसा नहीं है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना कि चिंतामणि से रीतिकाल का प्रारंभ होता है। ठीक है, तो महाकवि केशव रीतिवादी काव्यधारा के प्रवर्तक एवं प्रचारक माने जाते हैं। ठीक है, क्या माने जाते हैं? रीतिवादी काव्यधारा के प्रवर्तक माने जाते हैं। अब कौन माने जाते हैं? केशवदास। ठीक है, उन्होंने कविता में भाव पक्ष के स्थान पर कला पक्ष की प्रधानता स्वीकार की है। पहले भावनाओं को उमड़कर उमड़कर भावनाएं ही कविता में कवि लिख देता था, परंतु बात केशवदास ने क्या किया कि भावनाओं को नहीं समझा। उन्होंने जहां पर कला होनी चाहिए, कला दिखाई, यानी काव्य कला दिखाई कि अलंकार भी समाये, रस भी था, छंद विधान भी था, उनका सारे के सारे कलम उनकी जो चली वो कला पक्ष पे ही चली। तो कला पक्ष की प्रधानता स्वीकार की है। तत्कालीन काव्यधारा, तत्कालीन मतलब उस समय की काव्यधारा के क्षेत्र में एक नए युग का सूत्रपात किया। किसने किया? केशवदास ने।
तो इतना समझ में आया, 1555 में काशीनाथ के घर में जन्म हुआ था ओरछा में। किसका? केशवदास का। केशवदास अलंकारवादी आचार्य हैं और रीतिवादी काव्यधारा के प्रवर्तक प्रचारक माने जाते हैं। भाव पक्ष के स्थान पर क्या दिया? कला पक्ष की प्रधानता स्वीकार की है। तत्कालीन काव्यधारा के क्षेत्र में एक नए युग का सूत्रपात किया, यानी एक नए युग का प्रवर्तन किया किसने? आचार्य केशवदास ने। अब देखिए फिर लिखेंगे अगले गद्यांश में क्या लिखेंगे, 80 शब्दों में लिखना है, नपे तुले। तो डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक से पीडीएफ ले लीजिएगा और आराम से पढ़िए, यही नोट बना लीजिए। रस विवेचन, नायिका भेद, अलंकार एवं छंदों के रूप से केशव ने काव्य को अलंकृत किया, यानी जो भी काव्य केशवदास ने लिखा उसमें रस विवेचना की है। नायिका भेद, नायिकाओं के प्रकार, बूढ़ा नबूढ़ा, है ना, तमाम नायिकाओं के प्रकार होते हैं। का प्रपत्सित पति का नायिका, पति प्रदेश जिसका चला गया है, पति प्रदेश से आ रहा है, पति प्रदेश को जाने वाला है, ऐसी तमाम नायिकाओं को, नई नायिका, पुरानी नायिका, तमाम नायिका भेद किया, अलंकारों का निरूपण किया, अलंकारों का उदाहरण दिया अपने काव्यशास्त्रीय ग्रंथों में। इनकी काव्य कला में निपुणता को देखते हुए विद्वानों ने इन्हें कई उपनामों या फिर कह लें उपाधियों से पुकारा है, जैसे हृदयहीन कवि केशव को कहा गया, कठिन काव्य को कहा गया, ठीक है। वस्तु निरूपण, शब्द योजना, अलंकार योजना एवं छंद विधान के शास्त्रीय रूप प्रस्तुत करने वाले केशव काव्य शास्त्र के प्रकांड विद्वान थे। मोस्ट इंपार्टेंट, निरूपण, शब्द योजना, अलंकार योजना एवं छंद विधान के शास्त्रीय रूप प्रस्तुत करने वाले केशव काव्य शास्त्र के प्रकांड विद्वान थे। बस आप इतना साहित्यिक परिचय लिखिएगा, कोई नंबर नहीं काटेगा, पूरे मिलेंगे। अब कृतियां हेडिंग डाल दीजिएगा और स्टार्ट कीजिएगा। केशवदास के द्वारा रचित 16 ग्रंथ हैं। कितने ग्रंथ हैं? वन सिक्स यानी कि सिक्सटीन, सोलह ग्रंथ हैं, लेकिन उपलब्ध हैं 8 ग्रंथ। तो प्रामाणिक जो ग्रंथ हैं वो प्रामाणिक ग्रंथों की संख्या केशवदास की मात्र 8 है, ठीक है, 8 है। इनको ट्रिक से भी हम केशव की रचनाएं बता चुके हैं, रक राजवी ऐसे बता चुके हैं। तो रामचंद्रिका छंदों का अजायब घर किसे कहा जाता है? रामचंद्रिका को कहा जाता है। रामचंद्रिका किसकी रचना है? तो केशवदास की है। ऐसे प्रश्न आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछे जा सकते हैं। तो छंदों का अजायब घर इस रामचंद्रिका को कहा गया है। तो नंबर 1 रामचंद्रिका डालिएगा। नंबर 2 विज्ञान गीता। विज्ञान है क्या है? आध्यात्मिक ग्रंथ है। आध्यात्मिक समझते हैं, भक्ति भावना से ओतप्रोत। वीर सिंह देव चरित, जहांगीर जस चंद्रिका, जहांगीर का वर्णन है, वीर सिंह का वर्णन है। नखशिख एक इनका ग्रंथ है। नखशिख में नायिका भेद है और नायिकाओं के नख से लेकर शिख अर्थात एड़ी से लेकर चोटी तक श्रृंगारिक वर्णन है इस नखशिख में। रतन बावनी, और रतन बावनी में बावन इनके छंद हैं। रसिक प्रिया एक र का एक ग्रंथ है और कवि।
प्रिया जो है ये कवि कर्तव्य एवं अलंकार वर्णन इसमें है, यानी कवि के क्या कर्तव्य हैं वो कवि प्रिया में बताया गया, अलंकार वर्णन इस कवि प्रिया में है। तो कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रतन बावनी, नक्शिक, जहांगीर जसचंद्रिका, ठीक है, और रामचंद्रिका, वीर सिंह देवचरित, विज्ञान, ऐसे आप याद कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको हम ट्रिक बता देते हैं, रक रा जवीवी, ऐसे इतना देखे कितने हैं, रक एक दो तीन चार पाँच छः, छः ये हैं, दो बाद में बताएंगे। तो रक रा जबीवी, रा से रसिक प्रिया, का से कवि प्रिया, रा से रामचंद्रिका, जहांगीर जसचंद्रिका, वीर सिंह देवचरित, विज्ञान गीता। अब क्या बचा है, नखसिख और रतन बावनी। ठीक है, तो नखसिख और रतन बावनी, तो आप नर या, याद कर लीजिएगा, नख नखशिख और रतन बावनी, आठों ग्रंथ हो गए। रकराजबीवी नर, रकराजबीवी नर, ऐसे याद करना। रा से रसिक प्रिया, कवि प्रिया, पहले लिख लो। रामचंद्रिका, वीर सिंह देवचरित, विज्ञान गीता, विज्ञान गीता और नखसिख और रतन बावनी, नर लास्ट में लगाइएगा, या नर रकराजबीवी, ऐसे याद करना, नर रकराजबीवी। ठीक है, चलिए, तो डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है, इसको डाउनलोड कर लीजिए। सिर्फ इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी जुड़े। डेली लाइव क्लास चलती हैं, आपकी प्लेलिस्ट परिपूर्ण रूप से, परफेक्ट रूप से बनी हुई है। आप जाकर के प्लेलिस्ट में देखिए, जो जो कमियां रह गई हैं, जो जो हमने कराए नहीं हैं वीडियोस, वो हम आपको ऐड करते रहेंगे बीच बीच में। क्रमबद्ध प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप क्रमबद्ध तरीके से देखते रहिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक से आप डाउनलोड करिएगा। फिर हम केशवदास का वो नहीं पढ़ाए थे, स्वयंवर कथा और विश्वामित्र जनक की भेंट, वो पढ़ा देंगे आपको, दो वीडियोस में आगे आएगा। फिर इनके पद्यांशों पर आधारित प्रश्नोत्तर भी करा देंगे।